Hello everyone, welcome back to S NEET. तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उस चीज़ के बारे में जिसका आप सबको काफ़ी दिनों से वेट था। तो MCC की ऑफिशियल वेबसाइट पे हम आ चुके हैं और थंबनेल से आपको पता लग गया होगा कि हम किस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। तो जी हाँ, MCC ने अपना schedule announce कर दिया है neet 2023 की काउंसलिंग के लिए। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी सभी बच्चों के लिए, काफ़ी दिन पहले स्टार्ट हो जानी चाहिए थी, लेकिन इसका रीज़न मैंने बताया आपको कि किस वजह से लेट हुई है। तो जानकारी डिस्कस करेंगे, उससे पहले चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना अभी से, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपको फायदा कंटिन्यूसली होता रहे, क्योंकि इस तरीके की अपडेट मैंने आपको बताया था, जैसे ही अपडेट होगी हम आपके लिए तुरंत वीडियो बना देंगे, तो ज़्यादा घबराने की आपको बात नहीं है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, लेकिन लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर देना, इतनी मेहनत हम सिर्फ आप ही के लिए करते हैं। तो जैसे ही neet यूजी का जो फॉर्म है इस तरीके से ओपन करोगे आप MCC की ऑफिशियल वेबसाइट, तो इस तरीके का पोर्टल आपके सामने ओपन होगा जो मैंने आपको बता दिया था। अब यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है schedule ऑफ यूजी काउंसलिंग 2023, ये आपके सामने एकदम दिख रहा है। तो जब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो सारा schedule का पीडीएफ आपका जो चार पेजेस हैं उसके रूप में ओपन हो जाएगा। मैं आपको एक एक करके सारी चीजें समझाऊंगा, बाकी आप खुद से भी चीजों को चेक कर सकते हो। अगर आपने वीडियो देखना स्टार्ट कर दिया है तो कुछ इस तरीके से मैं आपको आपके सामने शेयर करता हूं कि किस किस तरीके से क्या क्या स्टार्ट होने वाला है। तो सबसे पहले वेरिफिकेशन वगैरह होगा, वो चीजें आप सब पढ़ लेना। रजिस्ट्रेशन और पेमेंट स्टार्ट हो रहे हैं ट्वेंटी ऑफ जुलाई से, यानी कि MCC की काउंसलिंग ट्वेंटी ऑफ जुलाई से स्टार्ट होगी और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई तक आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हो अप टू ट्वेल्व पी एम, यानी कि ट्वेल्व नून, यानी कि रात तक आप यहाँ पर एडमिशन कर सकते हो। और बात करें पेमेंट schedule की, तो वो भी आप जो है आठ बजे तक आप कर सकते हो रात को, ओनली ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई को। और जो रजिस्ट्रेशन है वो दोपहर में बारह बजे तक ही आप कर पाओगे ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई तक। नेक्स्ट बात करते हैं चॉइस फिलिंग की, तो चॉइस फिलिंग ट्वेंटी सेकेंड जुलाई से स्टार्ट हो जाएगी ट्वेंटी सिक्स ऑफ जुलाई तक, जो कि ग्यारह बज ग्यारह बज के पचपन मिनट से आप स्टार्ट करके छब्बीस जुलाई तक आप इसको कर सकते हो। बाकी चॉइस फिलिंग किस तरीके से करनी है वो हम आपको बता देंगे, सब्सक्राइब चैनल करके रख लो आप। प्रोसेसिंग ऑफ सीट अलॉटमेंट 27 जुलाई को से लेकर 28 जुलाई के अंदर आपका हो जाएगा और रिजल्ट इसका ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ठीक है, इसके बाद में जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे कॉलेज के द्वारा वो थर्टी ऑफ जुलाई, और रिपोर्टिंग और ज्वाइनिंग आपको करनी होगी थर्टी फर्स्ट जुलाई से लेके थर्टी फर्स्ट जुलाई से लेके फोर्थ ऑफ अगस्त 2023 तक आपको चीज़ें करनी होगी। तो बाकी जब कॉलेज के अंदर बाकी प्रोसेसेस आगे की होगी, तो इन सभी के लिए डेज नीचे लिखे हुए हैं कि किस प्रोसेसिंग में कितना टाइम लगेगा, तो वो आप इस चीज़ को चेक कर सकते हो। बाकी है वेरिफिकेशन ऑफ जॉइंट कैंडिडेट का जो बेसिक इंफॉर्मेशन चेक होगी कॉलेज के अंदर ही, जिस इंस्टीट्यूट में उनको अलाउ, यानी कि जिस इंस्टीट्यूट में उनका रजिस्ट्रेशन हुआ है, जो कॉलेज अलॉट हुआ है, उसमें आपकी बाकी की फर्दर इंफॉर्मेशन पूछी जाएगी, क्योंकि आप रिपोर्टिंग आप ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई से लेके twenty sorry twenty first थर्टी फ़र्स्ट जुलाई से लेके फोर्थ ऑफ़ जुलाई तक आप यहाँ पर रिपोर्टिंग करोगे तो बाकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपके वहाँ पर हो जाएँगे फिफ्थ से लेके सिक्स ऑफ़ अगस्त 2023 तक के बीच में। तो इस तरीके से था शेड्यूल। अब बात करते हैं सेकेंड राउंड की, तो फ़र्स्ट राउंड था। अब सेकेंड राउंड की बात करें तो रजिस्ट्रेशन इसके स्टार्ट हो जाएँगे आपके किस तरीके से स्टार्ट होंगे, डेट आपके सामने है फोर्टीन ऑफ़ अगस्त, नाइन्थ से लेके फोर्टीन ऑफ़ अगस्त 2023 तक, वही 12 बजे तक दोपहर में आपका स्टार्ट हो जाएगा as per the server times, यानी कि सर्वर का टाइम जिस तरीके से चलता है उसी तरीके से। बाकी चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉकिंग की भी आप यहाँ पर कर पाओगे वो टेंथ ऑफ़ अगस्त से लेके फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त तक, क्योंकि अब बात करोगे इसके सारे डाउट हम आपके लिए क्लियर करेंगे, अलग से वीडियो बनाएँगे, बट फिलहाल हम शेड्यूल आपके सामने डिस्कस कर रहे हैं, बाकी चीजें अपन देखते हैं। प्रोसेसिंग ऑफ सीट अलॉटमेंट, इसका सीट अलॉटमेंट सिक्सटीन ऑफ अगस्त से लेकर सेवनटीन ऑफ अगस्त तक होगा। रिजल्ट इसका डिक्लेयर होगा एटीन ऑफ अगस्त तक, यानी कि जस्ट एक दिन बाद में आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। अब कैंडिडेट का एमसीसी पोर्टल के ऊपर जिसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो नाइनटीन अगस्त 2023 से
होगा, यानी कि पहले के रिपोर्ट के।
बात करें रिपोर्टिंग की, तो रिपोर्टिंग यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी ऑफ अगस्त से लेके ट्वेंटी एट ऑफ अगस्त तक आपको रिपोर्टिंग करनी मिलेगी, यानी कि आपको पूरे नौ दिन का टाइम यहाँ पर रिपोर्टिंग का दिया जाएगा। और अगर अब बात करें जो रिपोर्टिंग के बाद में आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कॉलेज के द्वारा आपके सामने फिजिकल तरीके से होंगे वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त से लेके थर्टी ऑफ अगस्त, यानी कि तीन दिन का टाइम आपके पास होगा जहाँ पर आपको अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना होगा। कुछ इस तरीके से डिटेल आपके सामने शेयर की हुई है और बाकी चीज़ें आप आराम से वीडियो को पॉज करके एक एक चीज़ें चीज़ों को नोट भी कर सकते हो, क्योंकि अगर ज़रूरत तो आपको पड़ेगी पड़ेगी चीज़ों की, तो उसका ध्यान आपको ज़रूर रखना पड़ेगा, क्योंकि हर एक चीज़ किस कौन सी डेट को क्या होने वाला है, कौन सी डेट को क्या एक्टिविटी होने वाली है, उसके बारे में आपको नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही होगा कि अपने फ़ोन में आप इसको सेव करके रख लो, या फिर नहीं तो आप नोट करके रखोगे तो आपकी नज़रों के सामने आप उसको कंटिन्यूसली ला सकते हो। तो ये है मेन रीजन बताने का कि आपको क्या-क्या करना चाहिए। बात करते हैं थर्ड राउंड की, तो थर्ड राउंड के अंदर आपको वही रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त से लेके सेकेंड ऑफ सितंबर तक आपके रजिस्ट्रेशन होंगे। और बात करें कि choice filling first of September 2023 से लेके फिफ्थ सितंबर तक आपको चॉइस फिलिंग के बाद में चॉइस लॉक आप इस चीज़ को कर सकते हो। सीट अलॉटमेंट इसका सिक्स सितंबर से लेकर सेवन सितंबर का, यानी कि दो दिन का टाइम रहेगा। और इनका रिजल्ट जो है आठ तारीख को, आठ सितंबर को आपका रिलीज कर दिया जाएगा। अब इसके बाद में बात आती है कि जो एमसीसी के सर्वर से जो डॉक्यूमेंट मैच होंगे वो नाइन्थ सितंबर एक ही दिन का टाइम है, क्योंकि बाद में चलते चलते काफ़ी ज़्यादा टाइम हो जाएगा। रिपोर्टिंग की बात करें टेंथ सितंबर से लेके एटीन्थ ऑफ सितंबर, ये भी नौ दिन का टाइम है, जहाँ के अंदर आपको जो कॉलेज अलॉट होता है वहाँ पर जाके आपको रिपोर्टिंग करनी होगी। नेक्स्ट बात करते हैं कि रिपोर्टिंग के बाद में आपका फिजिकल तरीके से जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो नाइनटीन सितंबर से लेके ट्वेंटी सितंबर को होगा, यानी कि इसमें दो दिन का टाइम आपको दिया गया है साफ साफ।
कि यहाँ पर चीज़ें इस तरीके से कंडक्ट होगी, यानी कि थर्ड राउंड की बात कर रहे हैं। थर्ड राउंड होता है मोपअप राउंड MCC का। तो MCC का जो मोपअप राउंड है कुछ इस तरीके से स्टार्ट होगा और कुछ इस तरीके से चीज़ें कंडक्ट होंगी। तो ये सारी चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी। अब नेक्स्ट अपन डिस्कस करेंगे कि लास्ट स्ट्रे वैकेंसी राउंड, और इसके साथ साथ अपन ये भी डिस्कस करेंगे कि इस साल क्या चेंजेस हुए हैं। डेफिनेटली चेंजेस तो हुए हैं, तो ये चेंजेस किस किस तरीके से हुए हैं, क्या क्या हुए हैं, इनका मैं अलग से वीडियो बना के आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। लेकिन अगर आप चाहते हो ऐसी अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो। हम, मैं आपको हर वीडियो में बोलता हूँ कि हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन, हर एक नोटिफिकेशन जैसे ही आएगा हम आपको बताते रहेंगे time to time free of cost, और पूरी काउंसलिंग आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर अवेलेबल करवाएंगे हम। जिस तरीके से चीज़ें होंगी हम आपके लिए वीडियो जरूर लेके आएंगे। तो सब्सक्राइब करके रख लो चैनल को, बहुत ज़्यादा फायदा आपको यहाँ से होने वाला है। neet से रिलेटेड तो कोई भी इंफॉर्मेशन आपकी छूटेगी नहीं। तो यहाँ पर नेक्स्ट बात करते हैं अपन स्ट्रे वैकेंसी राउंड, लास्ट का राउंड जो होगा। यहाँ पर अभी आप रजिस्ट्रेशन एंड पेमेंट कर सकते हो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर से लेके ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर तक, वही टाइम जो आपका पहले का टाइम था उसी तरीके से तीन दिन के अंदर आपको टाइम मिलेगा, आप कभी भी कर सकते हो। चॉइस फिलिंग और लॉकिंग का टाइम मिलेगा twenty third of second sorry twenty third of September से लेके ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर, यानी कि ये भी तीन दिन आपको दिए जाएंगे जिसमें आपको यहाँ पर सॉरी जो चॉइस फिलिंग है वो करनी होगी। सीट अलॉटमेंट आपका जो हो जाएगा ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर को आपका जो है सीट अलॉटमेंट आपको हो जाएगी। रिजल्ट की बात करें तो ट्वेंटी सिक्स सितंबर, एक एक दिन का टाइम इन दोनों में दिया जाएगा, क्योंकि ये आपको इसमें कुछ नहीं करना, वो आप सर्वर ऑटोमेटिकली करेंगे। कैंडिडेट का वेरिफिकेशन वो उसकी क्लियरनेस नहीं है, क्योंकि स्ट्रे वैकेंसी राउंड वहीं पर होता है जहां पर आप रिपोर्टेड ऑलरेडी हो। बाकी मैं आपको बाकी चीजें भी क्लियर करूंगा। और यहाँ पर बात करें रिपोर्टिंग की तो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर से लेकर थर्टी ऑफ सितंबर तक, यानी कि चार दिन के अंदर अंदर आपको रिपोर्टिंग करनी होगी जो भी इंस्टीट्यूट आपको अलॉट हुए हैं। तो इस तरीके से यह पूरा schedule सबके लिए अनाउंस कर दिया है एमसी, एमएमसी, MCC ने। कुछ गलती हो गई हो बीच में तो उसके लिए सॉरी, बट गलती कुछ हुई नहीं है, हमने सारी चीज़ें आपको अच्छे से एक्सप्लेन की है। तो I hope आपको समझ आया होगा, चीज़ें समझ आई होंगी। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो प्लीज़ उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लेना, हम आपको ज़रूर बताएंगे और कोशिश करेंगे कि एक वीडियो बना के आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दें। तो I hope कि ये चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी। बाकी और चीज़ें हम आपको टाइम टू टाइम बताते रहेंगे, चेंजेस के बारे में अलग से वीडियो में बना दूंगा। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर कर दो। मिलेंगे ऐसी ही नई अपडेट नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।